भागलपूर से साइबर ठगी का एक संसनी खेज मामला सामने आया है जहां भागलपूर में एक महिला प्रोफेसर को साइबर ठगों ने जम कर चूना लगा दिया ठगों ने मनी लॉंडरिंग के धम की और जान का खत्रा बताते हुए 47,60,000 रुपे की प्रोफेसर से ठगी कर लूई है दरसल तिलका महाँजी भागल पर विश्विद डाले के आई आर पीम डिपार्टमेंट की होडी को दस जुन को कूरियर बोल कर एक कॉल आया और प्रोफेसर से कूरियर आने की बात कही उसने कहा कि आपका लैपटॉप मॉबाइल पासपोर्ट एरपोर्ट पर फसा हुआ है और आपका आधार काड है इसके बाद दूसरे नमर से कॉल आया कि हम मुंबई क्राइम ब्रांच से बात कर रहे हैं आपको मुंबई के जेल में बंद अपराधी ने टार्गेट किया है आप पर खत्रा है उसके बाद साइवर फ्रोड ने ग्यारा तारीक को प्रोफेसर को भाई दिखा कर उनका एकाउंट डिटेल लिया उसके बाद महिला का दो एफटी तुड़बाया एक बार उसने तीन लाग पांच जार दूसरी बार में दो लाग पांच जार लिये साइवर फ्रोड इतना तक ही नहीं रुका वो अब प्रोफेसर को और ज़्यादा डराने लगा वो लगातार वीडियो कॉल पर रहा 24 गंटे वीडियो कॉल पर रहता था किसी से कुछ बताने नहीं कहता था फिर उसने SIP की जानकारी ली और किसी तरह प्रोफेसर से SIP भुनवाया और उससे 42 लाग पच्छास जार रुपिय निकल वा लिये और अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर वा लिया साइबर फ्रोड ने महिला से कहा कि हम आपका पैसा रिटर्न कर देंगे हम खुद आपको कॉल करेंगे इसके बाद 20 की रात से उसका फोन बंद हुआ और फिर प्रोफेसर को ठगी की आशंका हुई तब उन्होंने 1937 पर कॉल कर पूरी जानकारी दी साथी भागलपुर साइबर थाना में भी की मामला दर्ज कराया है टो क्या करेंशन और प्रेखन पर्रेखन, सब्सक्राइब कर से मृटर के लीफटोपक्षा तब राफ और यीव में सब्सक्राइब बाद ने वातना है हम और अन सब्सक्राइब когда दो पूर आप में जो कि अब मैं जो जानकारी आपसे माहूंगा वह आप में क्राइम ब्रांच से हूँ और मुझे आपके मुझे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कहा गया है कि क्राइम ब्रांच को पर थो मुझे मेरे जो ओफिसर हैं सिनियर ओफिसर उसने बताया है कि उनको विरिफाइ करिये औ अगर रिजर्व रेंक उचेगी उनको पता होगा कि मेरा पैसा कहा है और हम कहा क्या क्या यूज कर रहे हैं सब पता है सब उसमें पैन दिया रहता है अधार काट दिया रहता है हर चीज वो लेके ही करता है कोई इंवेस्मेंट करता है या कुछ भी करता है तहां फिर भी आप आप ऐसा करो कि आप 42,40,000 का यह करो तो लास्ट दे जो 20 तारीक हो वह आप 20 तारीक हो दस बज़े 17 में उसने मुझे पोन किया टो मुझे ज़र्दी आप 5 मिनट का अंदर बैंक आप बैंक, मुझे नहीं जा सकती है मुझे एंगंटा टाइम एताila मना आताल गन अभी जा सकती है 16 में अब यह ज्या सकती आप 15 तीЗ में जाओ कि अभीदी कॉल पे है या क्या है तो उसमें बोला ना जिसे ही डॉल हुआ तो अब आप पून काट दो मैं आपको करूँगा सारे आठ वजे फोन पून उसमें बोला जिसे ही डिमाग अब ब्लॉक कर दो उसको अनब्लॉक दोनों नमबर को किया दोनों नमबर से कॉल किया और जब टू कॉलर में देखा थे एक पता नहीं कोई पूनम नाम की और एक और कुछ दिका रहा था बिहार सरकार के ग्रामीन विकास मंत्री सिबन कुमार भागलपुर पहुँचे जहां सरकेट हाउस में कारी करताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया यहां उन्होंने नीट पेपर लीक मामले को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने काई किसमें गरबड़ी तैवी है और गरबड़ी करने वालों की पहचान भी हो गई है इस पर कड़ी कारवाई भी होगी गरबड़ी करने वाला कोई भी हो कितना भी बड़ा रसूख क्यों जब तक जाच होती है तब तक कोई उस पर तंज कसेगा और कोई इस पर तंज कसेगा ताकि सचाई सामने नहीं आ सके मामने में दूद का दूद और पानी का पानी होगा और कोई भी दोसी बक्सा नहीं जाएगा भागलपूर के नातनगर प्रखंट प्रमुख दुरगा दयाल ने बीडियो अंतिमा कुमारी के खिलाप डीम से शिकैत कि है प्रमुख दुर्गा दियाल ने डियम को लिखेत आवेदन देकर बताया है कि प्रखंड कारियाले नाथनगर पंचायत समिती योजना मदमेरासी आवंटित दोहजार बाइस तैस एवं दोहजार तैस चौबिस रहने के बावजूद बीडियो अंतिमा कुमारी ने एक भी यो आवाज स्योजिना में भी मनमानी करने का आरोप लगाते वे सदर स्डियो से इसकी शिकायत की है उन्होंने बताया कि बीडियो अंतिमा कुमारी एबं आवाज साहिक और कारिपालक की मिली भगत से एक ही व्यक्ति को दोबारा आवाज स्योजिना का लाब देने का आरोप ल जानमान की सुरक्षा को लेकर भागलपूर के वरिया पुलिस अधिक्षक को आवजिन देकर सुरक्षा गार्ड की मांग की है साथ इन्होंने पुलिस अधिक्षक से कहा है कि उन्हें जान का खत्रा है और वो असुरक्षित महसूस कर रहे हैं और उन्हें जल्दी अंगरक् उन्होंने रखा था और गाड के साथ गुरुवार के दिन प्रखंड कारियाले वो पहुँचे थे कि बीडियो अंतिमा कुमारी ने मदुसूदन पूर्थाने की पुलिस को सूचना देकर गाड को हिरासत में ले लिया गया था जाज के बाद गाड को पियार बॉंड पर छोड़ा गया और गाड का लैसेंसी हतियार भी जाज के लिया रखा गया है वही मामले को लेकर मदुसूदन पूर्थाने की पुलिस ने जिलादिकारी को पत्र लिखकर प्राइवेट गाड के हतियार पिस्टल और राइफल के लाइसेंस की जाज सक्षम पदादिकारी से कराने की मांग भी की है पिछले वर्सों से हमारे काम बादित हो रहे हैं पिछले डेड़ वर्सों में हम लोग छेत्र में एल्भी कारe नहीं कर पाएगा और महंगाई हो गया है 25% उनको दे दिया जाया तो फिर कार्य उचित नहीं हो पाएगा कार्य जो है मजबूती डंग से हम लोग नहीं बना पाएगा किसी भी चेतर में और किसे की मनमानी की या यह वीडियो के लिए वीडियो जब से आई है पूरा भरस्टाचार इतने दिनों में सबसे भरस्ट वी मत्ता की विए हुए इंडरा हौावास में बिल खुरिया में हम जाच किये कल अपने करपाला और एंडरा इलएक शायक को बुला है जांच किये Watchmen पाया गया अंध्विस्वास के चक्कर में मिट्टी में दफन मृत बच्ची को 24 घंटे बाद निकाल कर परिजन अस्पताल पहुंचते हैं और डॉक्टरों से दावा करते हैं कि बच्ची जिंदा है इसे ऑक्सिजन दिजिए जहाँ भागलपूर के नौगच्ची में एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जहाँ एक दिन पहले एक बच्ची की मौत बीमारी के वज़े से हो गई थी जिसे परिवार वालों ने मिट्टी में दफन कर दिया था लेकिन जाड़ फुक करने वाले के चकर में आकर पर बच्ची के पिता भगवान महतो ने कहा कि बच्ची को बुखार हुआ था जिसको इलाज के लिए नवगच्शा के डॉक्टर के यहां लेकर गए थे। जो डॉक्टर ने बच्ची को एक सुई लगाया घराने के बाद अगले दिन बच्ची की तबियत जादा खराब होगी ज से हम जिन्दा कर देंगे और बच्ची को अस्पताल में भरती कराओ बच्ची के उम्र लगबग 10 महीने थी वहीं जाड़ फुक करने वाले महला सोनी देवी ने दावा किया कि मेरे सरीर पर भगत आते हैं उन्होंने ही कहा कि तुम्हारी बच्ची जिन्दा है उसे अस्पत फूल और पानी से जाड़ फुक करने लगी और जब डॉक्टरों ने परिजनों को बताया कि बच्ची की मौत हो चीके है तो मृत बच्ची के परिजन और ग्रामीन अस्पताल में हंगामा करने लगे जिसके बाद पुलिस के पहुचने के बाद मामला सांथ हुआ थो है मला बिसारी माइं का नाम ले राता है कि ये इकर छीमार पंधान सा decor करो लोग महों। मला को ओशा कि कुछ शार करो जेखना से बस्त प्राधियी से ड़के से से भाखने मार जाया रत बाराब भी दूरेंस इसमने दूर्वाइकशा रियां तुद्धा साम फैसा देखत視 कि ब्लाव-दोर्भी दोने धुरेंस्किर वह ना हो कि ओने डिरेंस्ट केली भी पनोरे जक्षाद्लै अपका नम क्या है इसलिए अपका नम क्या दोरियों जनकारी कर्या कहा efect कपस היא आप काम नहीं करते हैं हम और कला क्काम नहीं कि अधर ₹ में पर्सो लगा परस परसो तका पैसे लेंगे उपर में ठीक उसके उसके डब्ड़ नहींता ता उसका पत नीटा विए उसके आए उसके बाद आ काल के भुर में दजी दवा से आ गए तो उसके बगल में पहले एक ड़क्टर है उसके हाँ देखाया दो बच्चा ठीक है और जा भागलपूर भागलपूर जेते तिलकाम उत्रेंगे बचा सब रूपिया इसलिए हम ड़क्टर कर गए हैं ड़क्टर कर बताया कि बच्चा न में दो बच्चा ने बच्टर करो उसके बच्चा को कही बच्चा नाइए अभी बाइस्तारी को क्या बजे लंग समय एक सबायक बजे आ उसके तो बीमार के वज़े से वह नगच्छा किसी नीजी किलिक में भरती थी और भरती के करम और उसका तवियत विगर ने लगी जिसको रेफर करके भागलपूर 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 एक नीजी किलिक में ले जाएगा जहाँ पर डॉक्टर ने उनको मिर्थ घोसित किया गया यह कल की इंगतना है उसके बाद वहाँ से जब मिर्थ घोसित किया गया तो फिर उनको नोगचिया लाया गया कही पर बच्छी को दफना दिया गया लेकिन इसी करम में गाउं घर में तो जारफुक बला वते हैं उनको बताया कि हमको भगवती माँ आती है इस बच्ची को निकालो हम जिन्दा करेंगे तो आज सुबह लगवग बार एक बज़े उस बच्ची को दफनाया वह बच्ची को बाहर निकालके अनमंडली अस्पतार लाया गया जब यहां आया तो उसके साथ जारफुक बाली भी थी वो बले कि इसको ऑक्षिजन लगाई तो हम लोग मोनीटर लगाए तो तो कल ही देत कर गए तो तुमी तक थी तो हम लोग बोले कि नहीं है बच्ची तो इसी बीच में नम्यपट्टी के कुछ आदमी उनके परिवार जन सवाय कुछ-कुछ हनगामा करने लगे जिसके वज़ा से यहां के प्रवंधर प्रवाबित हुई इसको देखते हुए हमने पुलीस को इंफॉर्म किये पुलीस आए तब जाके मामला को संथ करके रफा रफा किये अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट तुतलाहट या मूख बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परिशान तो चिंता छोड़िये क्योंकि अब भागलपूर में आ गया है इन सब का समाधान निराला स्पीच एन हियरिंग क्लिनिक ओडियोलोजी स्पीच थेरेपी के साथ साथ विशुस्तरिये बेस्ट डिजिटल हियरिंग एड विद रिचार्जेबल एंड ब्लुटीथ फैसिलेटी तो आज ही सुनने की जाज कराएं तथा सुनने की मर्शीन लगवाएं निराला स्पीच एन हियरिंग क्लिनिक हमारा पता है बड़ी पोस्ट ओफिस के सामने मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में भागलपुर मोबाइल 70501-93341 हमारी दो और भी शाखाएं हैं पूर्णिया में पंचबटी कॉंप्लेक्स बिहार टॉकिज रोड लाइन बाजार पूर्णिया और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिव रोड में ए भी मेडिकल के समीब मश्कार मैं डॉक्टर अजयक वार से सिसुरोग विशसग बिहार जारकंड में अग्रणी मेरसले अस्पताल जो सबसे पहले बिहार जारकंड में क्रितिम सोशन मशीन यहां आया ब्लड गैसन लैजर आया और एक नायाब मशीन जो देर सेरवे बच्चे में इलाज में बहुत सक्सेस्पूल है और हुआ भी में कलाजता से बचाता है और बचले की सम्मावना बढ़ती है वह मसीन जो देर सेरवे बच्चा है उसमें 3 डिगरी कम टेम्परेचर पर रखा जाता है और तीन दीर यूज रहा है उसके ताथ पांच लाग का चिकित्सा आप अपने नवजात के लिए बच्चों के लिए आप यहां उपलंद है उसको ले सकते हैं ध्यान रहे कि पांच साल के कमर के उमर में के बच्चों को आइस्वान काट के लग से जबरत नहीं है यदि आपके माता पिटा ये का नाम है तो वो इसमें लाब उखो सकते हैं और आप इसका लाब उटा सकते हैं धन्यवाद सुल्तान गंज रिल्वे स्टेशन और महसी स्टेशन के बीच चत्थूर्त वर गिया रिल्वे करमशारी मुहमद असलम का रिल्वे ट्रेक पर काम करते हुए दर्दनाक मौत हो गई गटने के बारे में बताया जा रहा है कि मौहमद असलम कल देर रात सुल्तान गंज और महसी स्टेशन के बीच रिल्वे ट्रेक पर काम कर रहा था इसी बीच कोई सवारी ट्रेन वहां पर आकर रुकी फिर ट्रेन कई जाच करने के दौरान बोगी का कोई लोहे का सामान मौहमद असलम के सर पर आकर गीर पड़ा जिससे मौहमद असलम उससी जगह घाल हो गया इसके बाद वहां पर काम कर रहसा करमियों ने मौहमद असलम को घाल वस्था में भागलपुर के नेजे क्लिनिक में इलाज के लिए भरती कराया जहां पर डॉक्टरों ने मौहमद असलम को मृत घोसित कर दिया इसके बाद मुहमد असलम के बहनोई मुहमद मिराज ने बहनोई पिछले कई वरसों से रेलवे में चतूर्थ स्रिनी के करमचारी के पढ़ पर न्युक थी। और कल देर रात इनकी रात्री ड्यूटी लगाई गई थी। मिराज नी ये भी कहा कि परिवार के किसी भी सदस को यदियानकमपा पर नौकरी मिलती है तो रेलवे ट्रैक पर काम नहीं करने दिया जाएगा। उसे रेलवे के वरक्शॉप के अंदर काम मिले जब रेलवे करमशारियों के साथ इतनी बड़ी हादसा हो जाती है तो विफाग किसी भी तरह की कोई मदद नहीं करती है। तूट जाने के कारण वो उनके सर पे आ करके लगा और वहीं पर वो गिर गया। उनके जो सहकर्मी थे जो उनके साथ काम कर रहे थे उन लोगों ने आनन फानन में जो भी नजदी की हॉस्पिटल का पहले एम्बुलेंस को बिलवाया पंद्रह बिसमिंट लगा उसको आने म एम्बुलेंस के जरिया उनको ले गया हॉस्पिटल और वहाँ जब नहीं हो पाया तो इन्होंने दो भागलपुल के अंदर दो हॉस्पिटल ऐसा है जहां परके वो गया और बहुत ही शर्मनात बात है कि इस पेसेंट को जब ले करके जाया गया तो उन लोगों ने हाथ त दोनों प्राइवेट है और सभी सरकारी करमचारी रेलवे सरकारी करमचारी इस करमचारी को रिले करके मिर्टक को जब वहाँ पहुंचे है तो दोनों हॉस्पिटल ने मना कर दिया उनको हाथ लगाने से भी इवें के आज सुबह साड़े नौ बजे तक पेसेंट के सर से ब लोधी पूर्थानक छित्र के स्याम नगर चौक में जमिनी विवाद को लेकर चार राउंड गोली चली है हम आपको बतातों चली कि आज तड़के सुबह रितेश महता ने अपने भाईयों को धशत में लाने के खयाल से चार राउंड गोली चला दी वहीं गोली चलते ही आ पराटे के सिक्षक भी हैं और दबंग प्रवर्ती के हम सभी का हिस्सा भी वो हडपना चाहते हैं पूर में भी हम लोगों से उनकी ये लड़ाई जगडा हुई थी लेकिन आज सर से पाने उपर चला गया वहीं रितेश महता के भाई ने कहा कि रितेश ने चार राउंड फ दिये थे हमको आकर के भूद गंदा गंदा गाली दिये तब हम गय थे थाना और अभी दो दिन पहले से वो दूसरे जगर रते लालू चाहण गारी में वहां से सारा समान लाके यहां जबरदस्ती कहते हैं कि मेरा भी हिस्सा है और हम लोग को नहीं दे रहा है जमीनी वी ब जमीन भी साथ कठा जादे ले लिया है एपार्टमेंट भी ले लिया है उसके बाद यहां भी हत्मया मचा रहा है हुआ है ले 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 टावर हो चुदा और खुर्दम उसका नहीं हुआ है उसका कर रहा है बहले कोई अपरादिक मामला भी दर्ज आपके भाई के उपर आप पहले हां क्या करता पका भाई दिया है सब्सक्राइब करेंगे लाइन संजय लाट ने शनिवार को भागलपुर में कॉन्फरेंस का उजन किया। इसके पस्चाथ जोन चेरपरसन लाइन अबरनाथ चमडिया, एम लाइन रश्मय अगरवाल ने अपने जोन के इंतरगत आने वाले क्लब की सेबागत वीधियों पर विस्तार से प्रकास डाला। पार सैली की परसंसा की उन्हें जिलापाल के मेडल से भी सम्मानित किया गया। वही रिजन चेरपरसन संजेलाट ने अपने दोनों जोन चेरपरसन और सभी कलब को मोमिन्टो देकर उन्हें सम्मानित किया। साथी मौशरी बॉक्स के सिवा के लिए लाइन उजेन मालू को, हमियोपेट सिवा के लिए लाइन प्रमोत पुद्दार को, अन्नपुर्ना भोजन सिवा के लिए लाइन गोपाल खेतरिवाल को, मोत्या बिंद ऑपरिसन सिवा के लिए लाइन मनोज कुमार सर्मा को, और हा उनको सांग बेवा करना पगता है और वो अपने पूरे टेङ्व का क्या मेंबर्स का ग्रोथ हुआ है क्या मैनास हुआ है क्या क्या वर्किली फॉर्वन एक क्या काम किया है उसका व्योरा सबूशे आहलों यहां पर डिसकर सब्सक्राइब कि लिए है किसी मीत्रें हिसे हिक्ता है हमस्ताय दियार ह्ते हैं। ते हैं यह दूलर अन्वर नाजन चलता है उसमें पर 30 दिम सी भी टे खरे देथे आज हम लोग लाइन्स काव लो गो घ्लती जिनद थे परसंड करें लौल यह उसमें जीतने की हमारे अंडर принцип है। सब्सक्राइब लेर्ग का हूद क हर उसका व्योरा लेते हैं, बॉसका डिसक्ष करते हैं। आगे हम लोग को और इसको कैसे को सहां करना है, तो सहिच करना है मेंबर्स को, उसको हम लोग का करना है। आज रीजन 9 का रीजन कॉंफरेंस है, जो की भागलपूर छेतर का है, भागलपूर छेतर में जो हमारे 9 क्लब है, उसे संबंदित, उन लोगों ने पूरे साल बर तक जो सेवा कारे किये हैं, या लाइनस इंटरनाशनल के जो गोल्स थे, वीजन से, एक्शन थे, उसके बारे में पूरी प्रिचर्चा आज हम लोगों इस बठाती है, इस बार हम लोगों ने जो कारे किया है, उसे पहला तो हम लोगों ने लाइन संब्रेला का वितरन किया था, सप्टम्बर में, लिक्षा रोपन का कारे करम हम लोगों ने किया, सारे क्लभों ने बहुत अच्छे सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे इनके समय में सबसे मुक्रूप से इसे सबसें अन्कुर्णा भोजन गणा है उसे में और फ्रेंस अर भूजन सब्सक्राइब हाई सबसे से कम से कम बीते 15 जून 2024 को जोकसर थानक खेत्र के दीपनगर बहले में काजल देवी नमक महिला ने फासिन लगा कर आत्मत्या कर ली थी इसके बाद माले कारी करताओं ने भागलपुर के समाहरनले गेट पर धरना प्रदोशन दिया था माले कारी करताओं का आरोप था कि काजल देवी की हत्या हुई है हत्यारे को अविलंब पुलिस गिरफतार करें इसके बाद कॉंग्रेस भवन में नगर निगम वाड नमर 21 के पारशत संजे सिना के अदक्षिता में एक महत्तुपुर्ण बैठक बुड़ाई गई जिस बैठक में अस्थानी लोगों के साथ साथ सांते समिति के लोग भी मौजूद थे सब ने एक सुर में कहा कि किसी भी मामले में निर्दोस भसे नहीं और दोसी बचे नहीं इसके बाद संजे सिना ने कहा कि कुछ लोग मिलकर धरना प्रदशन कर समाज में शानती भंग करने का काम कर रहे हैं काजल देवी का पोस्ट माटम रिपोर्ट आ गया है पोस्ट माटम रिपोर्ट में फासी लगा कर आत्मत्या करने की बात सामने आई है वही सांति समिती के सदस्य कमल जैस्वाल ने कहा कि यदि किसी को लगता है कि काजल देवी की हत्या हुई है तो वह गोपनिय तरीके से पुलिस को सुचित करे पुलिस उस पर विदे सम्मत का रवाई करेगी इस तरह धरना प्रतोषन करने से शांति भंग हो जाती है इस बैठ के रामदेब चोधरी की लड़की काजल खासी लगाके मर गई इस संदर में कुछ गलत लोगों के द्वारा यहां प्रदर्शन धरना प्रदर्शन करने का काम किया और दोसी बैक्ती को बचाने का काम कर रहा था निर्दोस बैक्ती फज जाए इसके लिए प्रयास किया जा लेकिन मेरा कहना था कि जब तक कि पोस्ट मॉटम रिपोर्ट नहीं आ जाए तब तक हम लोग किसी के उपर आरोप लगाना गुनागार है और इस बीच में कुछ लोगों ने एक धरना प्रदर्शन किया अंधोलन किया और जाके जिला दिकारी मोहदे से मौजा का मांग किय कि उसको मार दिया गया उसके साथ बलतकार किया गया और उसको ठासी पर लटका दिया जो निराधार है दोसी बचे नहीं और निर्दोस फसे नहीं इसके लिए हम लोग ने मेहनत करके आज समाज के लोगों को आगे करने का काम किया है जो दुकंदारी करते हैं लोग गलत त हम लोगा में मकसद था कि समाज के अंदर में शांती बहाल हो दूसरी बात है कि जो आदमी निर्दोस है वो फसे नहीं और दोसी छुटे नहीं मकसद ये था और समाज के तमाम लोगों को समरस्ता की बात बताई गई सांती का पाट पड़ाया गया और उनकों संबोधन में ये कहा गया कि वैसे व्यक्ति को चिन्नित करें जो व्यक्ति नहीं है वो खोज के पुलिस नहीं निकाल सकती है उसमें यहां के अस्थानिये लोगों का भी एक सहयोग चाहिए तभी उस आदमी को दोसी को पकड़ा जा सकता है यदि वो अपने आप में आत्म हत्या है तो बात कुछ और है यदि किसी ने हत्याक कर दिया तो उसको खोज स्मार्टरम रिपोर्ट में हैंगिंग का मामला आया है यहां चर्चा का विशे रहा कि इसका बलतकार हुआ लेकिन ऐसी बातें सामने नहीं आ रहे हैं उसके अगल वगल के लोगों ने बोला हम लोगों ने ऐसी घटता के साथ किसी को देखा नहीं है मैं तो ने अभी पूर मन्च से बताया कि ने सर हम लोगों ने कुछ देखा नहीं है